रात में इस जेल को अपने बालों में लगाएँ और कुछ ही दिनों में लंबे, घने और मजबूत बाल पाएँ। Hello friends, welcome to Priya's DIY channel और मैं हूँ आपकी दोस्त प्रिया। दोस्तों, आजकल के ज़माने में हमारे पास वक्त की कमी तो है ही और ऐसे में बालों का ज़्यादा ध्यान रख पाना मुश्किल हो जाता है। तो ऐसे में हम सभी चाहते हैं कि हमारे बाल भी लंबे, घने और चमकदार बने रहे। तो इसीलिए आज मैं आपके लिए एक बहुत ही आसान और असरदार रेमेडी लेकर आई हूँ जो आपको इतने अच्छे रिजल्ट देगा कि आप इसे बार बार बनाकर लगाना पसंद करेंगे। ये आपके बालों को लंबा घना तो करेगा ही, साथ ही इसे लगाने से आपके बालों में एक बहुत ही अच्छी शाइन आएगी, बाल स्मूथ होंगे और सिल्की भी बनेंगे। अगर आप कई तरह के ऑयल, मास्क या फिर जेल लगाकर थक चुके हैं और आपको कोई भी रिजल्ट नहीं दिख पा रहा है तो एक बार इसे बनाकर लगाएं और रिजल्ट्स आपको पहले ही दिन से दिखना शुरू हो जाएंगे। तो दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो के नीचे दिए गए लाल रंग के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके ठीक बाजू में दी गई घंटी के आइकॉन को भी प्रेस कर दे, जिससे मेरे आने वाले सभी वीडियोस को आप सबसे पहले देख सके। दोस्तों, इस रेमेडी को बनाने के लिए हमें अलसी के बीज यानी कि फ्लैक्स सीड्स का इस्तेमाल करना है। फ्रेंड्स, अलसी में ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स पाए जाते हैं जो बालों की सभी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करती है। अगर आपके बाल बहुत ही ज़्यादा झड़ने लगे हैं तो ये बीज आपके लिए वरदान समान हो सकते हैं, क्योंकि इसमें विटामिन ई पाया जाता है जो बालों के झड़ने, ना बढ़ने और ड्राई डल बालों की समस्या को दूर करता है। तो इसकी मदद से जेल बनाने के लिए आपको सबसे पहले एक पैन लेना है और इसमें ऐड कर देना है दोस्तों एक बाउल भर के फ्लैक्स सीड्स। अगर चम्मच के अंदाजे से बताऊं तो ये छः टेबलस्पून के बराबर फ्लैक्स सीड्स हम यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं। आपको इसमें दो कप भर के पानी ऐड कर देना है। अगर आपको थोड़ा पतला जेल बनाना है तो आप इसमें तीन कप के बराबर पानी डालें। अब हम इसे एक बार चला लेंगे और अब हम गैस को मीडियम टू हाई फ्लेम पर ऑन करके रख लेंगे। जैसे ही आप देखेंगे कि तीन से चार मिनट बाद इसमें इस तरह से एक उबाल आना शुरू हो गया है, तभी हम गैस को स्लो करके इसे एक मिनट के लिए और पकाएंगे, जिससे कि इसका जेल अच्छे से निकल सके। जब तक इसका जेल बनता है दोस्तों, तब तक मैं आपको एक टिप देना चाहूँगी कि अगर आपको बालों के साथ साथ अपने स्किन को भी ठीक करना है, जैसे कि कुछ लोगों को बहुत ही ज़्यादा एक्ने की प्रॉब्लम रहती है या अनइवन स्किन टोन रहता है या फिर धूप में ज़्यादा रहने से कॉम्प्लेक्शन आपका अगर डार्क हो गया है, तो वो लोग इसे कंज्यूम कर सकते हैं, यानी कि खा भी सकते हैं। इससे अंदर से आपकी स्किन रिपेयर होगी, इससे बालों को ज़रूरी ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स और विटामिन्स भी मिलेंगे और स्किन भी साफ हो जाएगी। इसे कितनी क्वांटिटी में आपको खाना चाहिए इसकी पूरी जानकारी होना ज़रूरी है, क्योंकि इसे ज़्यादा क्वांटिटी में खाने से वेट लॉस भी प्रमोट होता है। बालों की प्रॉब्लम्स को जड़ से ख़त्म करने के लिए आपको इन फ्लैक्स सीड्स को पीस कर इसका इस तरह से एक पाउडर बना लेना है और इसका एक टेबलस्पून आपको सुबह उठकर पानी के साथ पी लेना है। आप चाहें तो इसे चबा चबा कर भी खा सकते हैं या फिर इसे अपने फ्रूट्स या फिर जूसेस के ऊपर डालकर भी इसे ले सकते हैं।
इस तरह से भी आप फ्लैक्स सीड्स का इस्तेमाल आप अपने हेयर या फिर स्किन केयर के रूटीन में शामिल कर सकते हैं। चलिए अब हमारा जेल ऑलमोस्ट बनकर रेडी है। जब ये इस तरह की कंसिस्टेंसी में आ जाए तभी आप गैस को बंद कर दें और इस जेल को इन बीजों में से अलग करना स्टार्ट कर दें, क्योंकि ये जैसे जैसे ठंडा होगा ये थिक होना स्टार्ट कर देगा। तो आप इसे छानने के लिए सूती के कपड़े या फिर इस तरह के नेट का इस्तेमाल कर सकते हैं। नेट की मदद से इसे छानना काफ़ी आसान हो जाता है और जलने का भी डर नहीं रहता। तो अब जैसे कि आप देख सकते हैं, मैंने इस जेल को पूरी तरह से छान कर अलग कर लिया है। सर्दियों में दोस्तों आप चाहें तो इस जेल को कांच के जार में भरकर रूम टेम्परेचर पर 15 दिनों तक स्टोर करके रख सकते हैं। फ्रिज में स्टोर करेंगे तो और भी बेहतर होगा। इस जेल के फ़ायदों को बढ़ाने के लिए अब हम इसमें कुछ और ऐसे इंग्रेडिएंट्स डाल देंगे जिससे कि इसके फ़ायदे डबल हो जाए और हमें और भी जल्दी रिजल्ट्स मिल पाए। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर डाल रही हूँ दोस्तों एक टीस्पून भर के ऑलिव ऑयल। ऑलिव ऑयल दोस्तों बालों को मजबूत बनाने का काम करता है, जिससे हेयर फॉल कंट्रोल होता है और बालों को बढ़ने में भी मदद मिलती है। इसी के साथ साथ आप इसमें एक टीस्पून भर के एलोवेरा का जेल भी डाल दें। एलोवेरा जेल इसमें डालने से ये जेल बालों में जल्दी से एब्जॉर्ब होने में मदद मिलती है, जिससे कि इसे अगर आप रोज़ाना भी लगाते हैं तो आपके बाल बिल्कुल भी चिपचिपे नहीं लगते। और एक बात कि अगर आपने बालों में केमिकल ट्रीटमेंट कराई हुई है, जैसे कि स्ट्रेटनिंग या स्मूथनिंग, और उस वजह से आपके बाल कमज़ोर होकर झड़ने लगे हैं, तो भी ये जेल उन झड़ते हुए बालों को रोकने में मदद करेगा। तो दोस्तों हमारी ये रेमेडी अब बनकर पूरी तरह से तैयार है। अगर आप सच में अपने बालों को जल्द से जल्द झड़ने से रोकना चाहते हैं तो इस जेल को आप हफ्ते में दो से तीन बार अपने स्काल्प पर लगाना शुरू कर दें। तो चलिए अब जान लेते हैं आपको इसे लगाना कैसे है। दोस्तों सर्दियों में ये जेल बनने के बाद थोड़ा सा थिक हो जाता है, तो इसे इस्तेमाल करने से पहले आप हो सके तो इसे डबल बॉयलर की मदद से थोड़ा सा गर्म कर ले, जिससे कि ये थोड़ा पतला हो जाए और ये बालों में अच्छे से एब्जॉर्ब भी हो सके। आपको रात को सोने से पहले इस जेल को लेकर इसे पूरे स्काल्प पर अच्छे से लगाकर एब्जॉर्ब हो जाए तब तक हल्के हाथों से मसाज करना है और सुबह इसे किसी माइल्ड शैम्पू की मदद से वॉश कर लेना है। इसे लगाने के बाद आपको अपने बाल इतने स्मूथ और सिल्की फील होंगे कि आपको अपने बालों में कंडीशनर करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसके बेस्ट रिजल्ट्स के लिए दोस्तों आपको इसे लगातार कुछ ही दिन इस्तेमाल करना होगा और आपको दो ही हफ्तों के अंदर अपने बालों के टूटने और ड्राई बालों की प्रॉब्लम सॉल्व होती हुई दिखेगी। साथ ही बालों में रेगुलरली अगर आप इसे लगाएंगे तो आपके बाल अच्छे खासे ग्रो भी होते हुए आपको नजर आएंगे। तो दोस्तों देर किस बात की, आज ही इसे बनाएं और लगाना भी शुरू कर दे। वीडियो थोड़ा भी हेल्पफुल लगे तो लाइक का बटन प्रेस करना ना भूले, साथ ही वीडियो को भी शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल बटन को भी हिट कर दे, जिससे मेरे आने वाले सभी वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको समय पर मिलते रहे।